आप स्कूल जाते हैं और आपको लेट हो जाती है तो सर अगर आपसे पूछते हैं कितना लेट क्यों हुआ तो आप क्या कहते हैं? सर, मैं घर से निकला ही था कि वर्षा होने लगी। मैं घर से निकला ही था कि वर्षा होने लगी। या आप कहते हैं, सर, जैसे ही घर से निकला, वैसे ही वर्षा होने लगी। या जो ही मैं घर से निकला, वर्षा होने लगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजेश चौहान और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube चैनल SIKHO ENGLISH में। तो दोस्तों, आज हम ऐसे ही सेंटेंसेस के विषय में बात करेंगे। यद्यपि ऐसे सेंटेंसेस से भी एम्फेटिक स्टेटमेंट का ही बोध होता है, जिसमें ही का प्रयोग होता है। ऐसे वाक्यों के दो भाग होते हैं, प्रिंसिपल क्लॉज और सबऑर्डिनेट सबऑर्डिनेट क्लॉज। वाक्य में पहले सबऑर्डिनेट क्लॉज आता है, फिर प्रिंसिपल क्लॉज आता है। दोस्तों, सबऑर्डिनेट क्लॉज को हिंदी में कहते हैं आश्रित उपवाक्य और प्रिंसिपल क्लॉज को हिंदी में कहते हैं मुख्य उपवाक्य या प्रधान उपवाक्य। तो दोस्तों, सबऑर्डिनेट क्लॉज जैसा कि नाम से ही लग रहा है कि आश्रित उपवाक्य मतलब जो प्रिंसिपल क्लॉज पे आश्रित हो उसे कहते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज। जो क्लॉज प्रिंसिपल प्रिंसिपल क्लॉज पे आश्रित हो उसे हम कहते हैं सबऑर्डिनेट क्लॉज। और देखिए तो दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं। चलिए सेंटेंस पे। मैं घर से निकला ही था कि वर्षा होने लगी। मैं घर से निकला ही था कि वर्षा होने लगी। तो इसको आप कैसे बनाते हैं? एज I left the home या sorry, as I left home it began to rain. As I left home it began to rain. या आप इसको ऐसे बोल सकते हैं, just as I left home. इसके जस्ट बाद कॉमा रहता है। पहला जैसे आप सबऑर्डिनेट क्लॉज लिखते हैं उसके बाद कॉमा लगाते हैं। Just as I left home it began to rain. Just as I left home it began to rain. या आप तीसरे तरीके से इसको इस प्रकार से बना सकते हैं, as soon as I left home, as soon as I left home comma it began to rain. या आप फिर इसको ऐसे बना सकते हैं, no sooner did I leave home, no sooner did I leave home than it began to rain. चौथा तरीका यह है, no sooner did I leave home than it began to rain. तो दोस्तों, इसको बनाने के चार तरीके हैं। पहला मैंने आपको बताया कि as I left home comma it began to rain. दूसरा मैंने आपको बताया just as I left home comma it began to rain. तीसरा जो है as soon as I left home, फिर कामा लगाएँगे, इट बिगेन टू रेन। चौथा मैंने आपको बताया no sooner did I leave home. No sooner वाले में हम डीड को पहले लगा देंगे और आई के बाद क्रिया का पहला रूप हो जाएगा, वर्ब इन फर्स्ट फॉर्म। तो क्या हो जाएगा, no sooner did I leave home than, इसके बाद जैसे ही हम अपने सबऑर्डिनेट क्लास को लिखने के बाद हम देन लगाते हैं, फिर प्रिंसिपल क्लॉज को लिखते हैं। तो no sooner did I leave home than it began to rain. Clear हो गया दोस्तों। चलिए अब एक और सेंटेंस के माध्यम से समझ लेते हैं। वह स्टेशन पहुंचा ही था कि गाड़ी खुल गई। वह स्टेशन पहुंचा ही था कि गाड़ी खुल गई। तो आप कैसे बनाएंगे, as he reached the station, as he reached the station या स्टेशन भी कह सकते हैं, as he reached station the train started, as he reached station the train started. या आप इसको ऐसे बोल सकते हैं, just as he reached the station the train started, just as he reached the station the train started. आप इसको ऐसे बोल सकते हैं, as soon as he reached the station the train started. Comma लगाएंगे तीनों में, as soon as he reached the station comma the train started. या आप चौथे तरीके से इसको इस तरह से बना सकते हैं, no sooner did, no sooner did he reach, अब यहाँ क्रिया का पहला रूप हो जाएगा, डिड लग गया, no sooner did he reach the station than the train started. आपको पहले भी मैंने बताया कि नो सुनर वाले में डिड पहले आ जाएगा सब्जेक्ट के और सबऑर्डिनेट क्लास के तुरंत बाद देन का प्रयोग होगा, फिर प्रिंसिपल क्लॉज का रखेंगे। तो इसको कैसे बनाएंगे, no sooner did he reach the station than the train started. तो दोस्तों देखिए कितना आसान है बनाना। तो इसको हम चार या पांच तरीके से बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको जैसे भी पसंद आए आप बना सकते हैं, चार तरीके से आप बना सकते हैं इसको। तो दोस्तों यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। Thank you.